वाह भाई ज़बरदस्त। माल्टे, फ्रूटर, किन्नू, और ये कौन सी वैरायटी है? ज़बरदस्त। मेरा ख्याल है कि ये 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 तो मुझे लगता है चकोतरा है या ये वाला है। सर
रुको, रुको, सर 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 एक मिनट एक मिनट नहीं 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 ये खाने वाला नहीं है ये।
क्यों क्यों क्यों, क्या हुआ? क्यों, ये क्या है?
इसको हम कहते हैं डेजर्ट फ्रूट जिसे उर्दू में कोरतुमा कहते हैं।
डेजर्ट फ्रूट। ओहो, ये ये तो कड़वा नहीं होता Kor Tumma.
ये कोरतुमा ये बहुत कड़वा होता है। आप इसको बाइट नहीं कर सकते ऐसे।
तो ये इतने लगे हुए हैं तो इसका कोई इस्तेमाल नहीं करते आप?
इसकी पौधों में स्प्रे होती है। ये अल्लाह ताला पौधों पे कीड़े मकोड़ों के बचाव के लिए बहुत अच्छा कंट्रोल है इसका।
पौधों में स्प्रे वो कैसे?
ये बहुत अच्छी स्प्रे होती है इसकी, बहुत कड़वा होता है।
मतलब आ, आ, अगर आ, आप इसका जैसे वो नीम का करते हैं, आग का करते हैं, तो क्या आप करते भी यूज़?
ऐसी इसका करें आप। हम बिल्कुल करते हैं।
क्या करते हैं?
हम इसका इसका जूस निकालते हैं, इसको कूट लेते हैं, इसके अभी कपड़े से पुन लेते हैं इसको।
हाँ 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 हाँ,
पुनने के बाद इसमें पानी डाल के उसका स्प्रे कर देते हैं पौधों पे।
उससे क्या फ़ायदा होता है?
जो छोटे मोटे कीड़े हैं, लीफ माइनर है, लेमन बटरफ्लाई है, जो सकिंग इंसेक्ट हैं सिट्रस के, उस सबको बहुत अच्छा कंट्रोल मिलता है।
हाँ, क्या बात है। This is biological control. कि आपने आ, अगर कीड़ों मकोड़ों से और टर्माइट से बचाना है तो ये कुदरत ने ये कोड़ तुम्हें रखे हुए हैं, इंतहाई कड़वे होते हैं ये। अगर उसको खा लो तो आप दीवार को टकरे मारते फिरोगे। बंदे भी बहुत कड़वे हैं आजकल, कुछ लोग बहुत मीठे हैं, तो उनका भी कोई इलाज है कि नहीं है?
हज़रत इंसान का तो ये तोहफ़ा है।
कैसे?
तोहफ़ा ऐसे है कि जिन लोगों को शुगर होता है, जो कड़वे जिसको कह रहे हैं, वो जो कड़वे हो जाते हैं शुगर की वजह से, तो वो इस पर ऐसे अपना पाँव रगड़ेंगे, मतलब जैसे रख के आप उसको पीस देना है आप पाँव से, इसका कचूमा निकाल देना है।
हाँ, मतलब कि ऐसे रख के तो आपने ऐसे पाँव रगड़ा है। अच्छा। अच्छा,
कचूमा निकालते रहेंगे, उस वक्त निकालेंगे जब तक आपके ये होंठ मुबारक कड़वे नहीं हो जाएंगे।
नहीं वो मुँह खाएंगे तो कड़वा होगा मुंह, इससे
नहीं, इसकी तासीर इतनी ज़्यादा है कि आपके पाँव से मुँह कड़वा हो जाता है, और वो जो कड़वे लोग होंगे वो भी मीठे होना शुरू हो जाएंगे।
पाँव से मुंह कड़वा होगा। मतलब इसका क्या शुगर को फ़ायदा होता है?
शुगर को फ़ायदा होगा, शुगर कम होती है।
तो अगर खाएं तो फिर भी फ़ायदा होगा।
खा सकते नहीं इसको आप, जब खाएंगे तो बहुत शरीर कड़वा है, आपका कई दिन मुंह कड़वा रहेगा।
हाँ, हमारा लाइफस्टाइल ऐसा हो चुका है कि उसके अंदर ये शुगर का, cholesterol का, triglyceride का और ये दर्दों का, इन्फ्लेमेशन का बहुत ही कॉमन है। तो क्या करें अब उसके लिए? जब बहुत ज़्यादा हम दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट बेशुमार आते हैं, तो उसमें हमें हर्बलिस्ट गाइड करें कि इसको कैसे इस्तेमाल करें। जैसे इसके बीज आप cholesterol और triglyceride के लिए सेफली इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके जड़ों का, फ्रूट का नहीं, जड़ों का जो एक्सट्रैक्ट है वो आप पी सकते हैं और वो शुगर के लिए बड़ा मुफीद है, टाइप टू diabetes के लिए। और इससे कुछ ऐसे कंपाउंड बनते हैं, ऐसी अद्वियात बनती हैं कि जो कि आपको sciaticapain और Cancer के अगेंस्ट भी बड़ी मुफीद है। लेकिन चूँकि ये जहरीला भी बहुत है, कड़वा भी बहुत है, इसलिए हर बंदा उठा के इसके फ्रूट को मत इस्तेमाल करे। बीज और जड़ें इसकी सेफ़ हैं, या इसके पत्तों का एक्सट्रैक्ट निकाल के पिंपल्स के स्किन के लिए वो सेफ़ है। बाकी इसके अंदर थोड़े से चूँकि फ्लेवोनाइड्स बहुत ज़्यादा है, जैसे कुकर बीटासन एक कंपाउंड है जो कि Cancer के अगेंस्ट भी बड़ा इफेक्टिव है, तो वो रिसर्चर्स आगे आएँ और इसके ऊपर काम करें और लोगों हमें गाइड करें ताकि हम जो सिंथेटिक मेडिकल मेडिसिन्स के अलावा कुदरत के तरीक़ों से भी अपने आप को बीमारियों से महफूज रख सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।